periodic table के इस lecture में हम देखेंगे IUPC naming of element और देखेंगे total number of elements in F, S, P, D, F block देखे, S, total, अगर हम बात करें, total S block element, तो total S block element है 14, कैसे? अगर हम बात करें, तो first है और second है group में कितने 6, 6 element हो गए, कहां से लेके? second period से लेके seven period तक ठीके? और एक hydrogen element हुआ first period में, first एक group के first period में और एक helium हुआ 18 group में, मगर ये सब क्या है? S block element के लाएंगे क्यों? क्योंकि इसके outer most में देखे, इसके outer most में जो electron है 1 वो कहां जाता है S sub cell में और helium में total electron है 2 और ये जो last electron है, किसमें जाएगा S sub cell में जाता है तो ये क्याक लाएगा S block element वो अलग बात है कि ये कहां रखा गया है? पिरिड टेवल में 18 group के top पे, ठीक है? तो अगर हम बात करें S block element की, तो हो total कितने हो गए, 14 हो गए, कैसे? 6 तो हो गए 1st में, 6 हो गए 2nd में, और एक hydrogen हो गया और एक helium हो गया ये 1st period के 2 element हो गए, जो दोनों के 2 क्या है? S block element है, किलियर? नेक्स्ट अगर हम बात करें total F block element, तो total F block element कितने होंगे? 28, कैसे? अगर हम बात करें 14 तो लेंट्रोनोइट सीरीज में, और 14 एक्टोनोइट सीरीज में, तो total मिलके कितने हो गए? 28, ये बात मैंने आपको पहले भी बताई थी, जैसे एक्टोनोइट में बात करें, तो LU है, LR है, ये जैसे TH है, F block element में, इन में जो last electron है, वो कहां जाता है? होता है, किसमें sub cells की बीच में, वो क्या हो जाता है, small, उसकी बज़े से electron क्या कर जाते हैं, D और F में चल जाते हैं, मगर ये कहलाएंगे ultimately किसमे F block element में, ठीके, तो बात करें, तो बस ध्यान रखना है कि जो F block element है, वो कितने है, 28 है, और जैसे LULR में, last electron किसमें गया D में, but atomic number increase होने के वेज़ से effective atomic number high होगा, जिससे energy level difference क्या हो जाएगा, कम, और where last electron is went, जहां पर last electron क्या कर जाएगा, went करेगा, तो अगर हम बात करें, तो block classification has exceptional, तो जो block classification है, उसमें exceptional है, जैसे कि TH है, LU है, LR है, exceptional क्यों है, क्योंकि इनमें last electron किसमें जाता है, D sub cells में, मगर हैं किस insulin F block, मगर यह कहां still करते हैं, F block में, और इसलिए total elements कितने कहलाते हैं, 28, किसमें F block element में, जिसमें से 14 हुए lengthenoid series के, और 14 हुए actenoid series के, अगर हम बात करें, S block element क्या है, P block element क्या है, D block element क्या है, तो last electron, अगर S sub cell में जाता है, तो उसे बोलते है, S block element, अगर last electron P में जाता है, तो P block element, और अगर last electron D में गया है, तो D block element, और last electron अगर F sub cell में जाता है, तो उसे बोलते है, F block element, ठीक है, तो यह हमारी classification है, S, P, D, F block के हम किस तरीके से classification करते हैं, तो मगर इसके कुछ exceptional हैं, जैसे हमने बता दिये किसमें, F block element में, जिन में last electron जाता है, D में, मगर यह कहला ह रखे किसमें गए है, F block element में, next अगर हम बात करें, total P block element, तो अगर total P block element की बात करें, तो देखिए, P block अगर हम बात करें, तो P block की कितने group हैं, अगर हम बात करें, 16 से लेके, 16 से लेके 18 group जो हैं, यह 6 group जो हैं, यह 6 group किसके हैं, P block के हैं, तो हर एक group में अगर हम बात करें, तो कितने electron है 6 क्योंकि second period में हम बात करें first period में कोई element होता नहीं second period से start होते हैं अगर 18 group में first period में element भी है तो helium हर वो किसका है s block का है तो अगर हम देखें तो p block की कितने group होगा 6 और a group में कितने electron कितने element है 6 element है क्यों है 6 क्योंकि 7 period है मगर first period में कोई element नहीं होता इनके तो ये second से लेकर कहां तक होते हैं 7 तक तो एक group के अंदर कितने element होंगे 6 होंगे और total कितने group हैं P block के 6 तो 6 into 6 कितना हो गया 36 तो जो P block element है वो 36 होने चाहिए मगर मैंने आपको बताया है कि total periodic table में total periodic table में कितने कितने space हैं अगर हम space की बात करें तो वो है 118 मगर केवल कितने element present है अभी 114 रिजन क्या है क्योंकि 4 element अभी unknown है missing है और मैंने आपको बताया था वो किसके missing है P block के तो इसमें total electron कितने होने होने चाहिए P block element में total अगर हम बात करें space कितने है 36 मगर हम आपे element कितने है 32 है क्योंकि 4 element अभी unknown है वो missing है वो identify नहीं हुए है ठीक है तो जो P block total P block element हुए वो कितने हुए 32 मगर space कितने है 36 अभी future में वो इस कबर हो जाएंगे तो संक्या उनकी बढ़ जाएगी ठीक है और डिसी लिए क्या है total periodic table में जो element है कितने होने चाहिए 108 होने चाहिए कह सकते हैं जो place है position है वो 108 है मगर फिलाल total element कितने है 114 है क्योंकि 4 elements के है unknown है missing है और वो किसके missing है P block के चलिए तो बात ध्यान रहेगी S block के element कितने हो गए अगर हम बात करें S block के कितने हो गए 14 F block की बात करें तो कितने हो गए 28 और P block की बात करें तो कितने हो गए 32 है होने चाहिए 36 मगर 4 और मिसिंग है भी तो क्या हो गया 32 नेक्स एक प्रॉब्लम देखिए यह किरा पेर ओफ एलिमेंट्स वीच आर एक्सेप्शनल ओफ ब्लॉक क्लासिफिकेशन ओन दे बेसिस ओप पॉजिशनिंग पिरियोडिक्टेबिल यह किरा इन में से कौन सा पेर ऐसा है जो ब्लॉक क्ला बिल्कुल एकड़्म सही पोजिशन पर रख्योंए किस में थर्ड भी गूरूप में थिके तो थर्ड भी गूरूप में है और एप ब्लॉक एलिमेंट में जहां इनकी पोजिशन होनी चीए वहीं पे हैं दोनों बात करें जैड गया P-block, यानि कि 18-group के top पे, तो इधर helium को रख दिया गया P-block की side और hydrogen को रख दिया S-block की side, तो इनकी position क्या है, सही नहीं है, किसमे? पिरियोडिक टेबिल में, कौन सी पिरियोडिक टेबिल, modern पिरियोडिक टेबिल, तो आंसर यही हो गया, के लिए रोगी बात, चलिए, तो दोनों ही S-block element है, जिबकि हाईडोजिन कहां रख गया S-block की तरफ, और helium कहां रख गया P-block की तरफ, यह first group में रख गया और यह 18-group म यह कहला है, जो अगर हम बात करें, next atomic number, वो next atomic number बताईए, जिसके आने से, जिसके आने से, जो present periodic table है, उसका model ही क्या हो जाए, change करना पड़ जाए, तो देखिए, change करना कब पड़ जाएगा, अगर हम बात करें, तो हमारी periodic, जो present periodic table है, उसमें S-block side है, P-block side है, और F-block side है, मगर G-block side नहीं है, अगर कोई भी किसी भी element का atomic number इतना हो जाए, कि एक electron को G में जाना पड़े, और G-subcell में जाना पड़े, तो G-subcell के लिए अभी position वहाँ पे नहीं है, G-subcell का कोई भी G-block का कोई भी उधर area नहीं है, उसमें G-block नहीं ली गई है, तो अगर G-block में electron जाए होंगा, दो electron बढ़ाओं तो किस में जाएंगे, फरस्ट A और सेकिंड A, मतलब S-block element तो है, मगर उसके बाद, जब दो electron आने के बाद क्या होगा, तीसरा electron जाएगा, तो अब वो किस में जाएगा, जैसे देखिए, साथ period है, अगर आठवा period होगा, तो आठवे period में क्या start ह हो गई होगी, G-subcell start हो गई होगी, और G-subcell start हो जाएगी, कौन सी, अगर हम बात करेंगे, तो G-subcell start होगी, तो अब जो electron है, पहले दो electron जाएंगे, फरस्ट में मतलब S-block में, और तीसरा जो electron होगा, वो किस में जाएगा, G-subcells में, पहले आप S भरेगी, S के बाद G, क्या electron है, 118, 118 place है, अब मैंने 2 electron और डाल दी, इसमें, तो 2 place और ले लिए, तो कितना होगे, 120, 120 जो 2 place डाल रहा हो, यह तो S में चले जाएंगे, मगर 120 के बाद, जब तीसरा लूँगा, मतलब 121, तो वो किस में जाएगा, G-subcells में, और वो G-subcells present नहीं है, तो इसलिए answer क्य हो गया, 121, तो 121 वो क्या है, next atomic number है, जिसके आने से periodic table का model क्या करना पड़ेगा, change करना पड़ेगा, देखे, 118 की place तो वहाँ बनी हुई है, अब इसमें 2 electron और दूंगा तो कहां चले जाएंगे, first है और second है, मतलब S block में, और वो तो S block तो place है, ठीक, उसके कितना होगे, 120 तो 120 तक तो कहानी कोई change करनी नहीं पड़ेगी, मगर उसके आग अगर एक electron बढ़ाओगे, तो किस में जाएगा, G-block में जाएगा, और G-block में जाएगा, तो इसका मतलब क्या होगा, G-block का space place हमें बनाना पड़ेगा, और G-block का place बनाना पड़ेगा, तो present periodic table है, इसका model हमे 100 या 100 से अधिक हो, तो उनका जो naming है, उनकी जो IUPAC naming है, वो किस तरीके से हम करते हैं, तो देखिए ज़रा इसकी naming, तो हम कर रहें, IUPAC naming देख रहे हैं, किसकी elements की, कौन से elements की, जिनका atomic number 100 या 100 से जादा हो, तो इसमें IUPAC naming किस तरीके से करते हैं, देखिए, जैसे हमने organic compound मे IUPAC naming पड़ी थी, तो उसमें numbering के हमने word roots लिये थे, इसमें भी वैसे ही थोड़ा सा change है, अगर 0 है, तो 0 को हम लेके चलेंगे nil, अगर 1 है, तो उसको लेके चलेंगे uni, ठीक है, यहाँ पे uni, और अगर 2 है, तो क्या लेके चलेंगे by, डाई नहीं, क्या लेके चलेंगे by, ऐगर 3 है, तो क्या लेके चलेंगे try, और 4 है, तो Tetra नहीं, क्या लेके चलेंगे quart, अगर बात करें 5, अगर 5 नंबर है, तो 5 नंबर को हम लिखेंगे pent, एगर 6 है, तो उसको क्या लिखेंगे hex, अगर save-in है, तो उसको sept लिखेंगे naki have, जैसे organik में है, मगर here save-in को लिखें तो रेखिएजी इसमे किसी element का atomic number कितना है 108 तो इसका नाव कैसे लिखएगे तो नाम हम क्या लिखेंगे one के लिए तो आगे यूणी और जीरो के लिए अग्या निल और eight के लिए आगेaut और last में क्या लगा देंगे EM, तो यह complete इसका नाम हो गया, अगर इसका symbols देखें, इसका representation, इसको कैसे represent करेंगे periodic table में, इसका जो symbols है, तो क्या होगा, one के लिए तो आगिया, यह कि uni के तो आगिया, U, और nil का आगिया, N, और oct का आगिया, O, तो किसका symbol क्या होगिया, U, N, O, next, देखिए, जैसे atomic number है, 143, 143 का अगर हम नाम लिखें, तो one के लिखेंगे uni, और four को लिखेंगे quad, ठीके, और three को के लिखेंगे try, और last में क्या लगा देंगे EM, यह इसका IUPC name हो गया, इस element का, और अगर symbols देखें, इसका representation, तो unit का U, और quad का Q, और try का क्या हो जाएगा T, तो U, Q, T, क्या होगिया, इसका represent symbols होगिया, जिससे हम क्या करेंगे से represent करेंगे, यह कह सकते है, periodic table में इस representation से हम इसको indicate करेंगे, ठीके, next, अगर हम बात करें, यह करें, next alkali earth metal, next alkali earth metal मतलब जो आगे future में पाया जाएगा, alkali earth metal का मतलब second group के metal, next की बात कर रहा है, तो फिलाल कहां तक, अगर next की बात करेंगे, तो कितना आएगा, 120, आप देख लीजेगा, आप देख लीजेगा, जहां तक भी क्या होगी है, saving period तक की जो element है, उसके आगे जब हम जाएगे, तो कितना add कर देंगे उसमे, उसमे magic number ले लेंगे, कितना, 32 या 50, वो आप देखिए, तो कितना आएगा उन number, 120 आएगा, मैं आपको सिखा शुका हूँ, magic number से कैसे निकालेंगे, तो कितना आएगा, 120, ठीके, और 120 आएगा, तो बस जो next alkali art metal है, वो कितना आएगा, 120 आजाएगा, 120 आएगा, तो उसका नाम हम लिख सकते हैं, या 1 को लिखेंगे u, और 2 को लिखेंगे बाई, और 0 को लिखेंगे nil, और last में कैं लगा देंगे em, और symbol हो जाएगा ubn, clear, चलिए, बात करें जैसे last d block element, last d block element का नाम कैसे होगा, कैसे represent करेंगे, तो last d block element ज़रा समझेए, अगर हम बात करें last d block element, तो D block element का last कौन होगा जैसे last करें तो 12 group 12 group मतलब second B तो second B में last last group क्या होता है D block का 12 group और 12 group को यह बोल सकते हैं second B group और उसके element कौन होते हैं Z and C, D, H, G तो इसका last element बताइए तो last element मतलब last अगर वो कहता next last, next का मतलब जो unknown है अभी, और last का कह भे रहा है तो last का मतलब जो अभी known है, given है हमें, जो हमें जिसका हमें पता है, जो discovered है, तो देखी कैसे पता करेंगे, तो मैं बता रहा हुँ, देखी कैसे हम पर इसको पता करते हैं, वैसे यहां पर पता कर देखिएगा आप ठीखे चलिए जैसे इसका फर्स्ट अलिमेंट कौन है जैडन मैंने आपको बताया था कि जो डी ब्लोक अलिमेंट है उनका जो मैजिक नंबर है वो कितना होता है 18 32 32 इसमें थर्ड भी यह करें लास्ट दी ब्लोक अलिमेंट तो लास्ट दी ब्लोक अलिमेंट का मतलब क्या है कि दी ब्लोक का लास्ट गुरूप और लास्ट गुरूप का भी कौन सा लास्ट अलिमेंट तो लास्ट गुरूप तो कौन है डी ब्लोक का ट्वैल गुरूप ट्वैल गुरूप कहें 18 18 32 तो किसमें चलता है 3rd B में बाकी सारे D block के लिए कितना होता है 18 32 32 तो देखिए इसमें आप क्या करिए 18 जोड़िये तो यह आ जाएगा इसका नमबर आएगा फिर इसमें आप 32 एड़ करिए तो इसका नमबर आएगा फिर इसमें 32 और एड़ करिए तो कितना आ जाएगा एक सो बारा समझ में आगी बात नहीं बस जोड़ते हैं यह तो इसका मतलब क्या है तो यह लास्ट आना है तो 30 में जोड़ यह कितना 18 प्लस 32 प्लस 32 कितना आ जाएगा 112 जोड़ लीजिए हाँ ठीक है 112 नंबर इसका इसका इसको symbol कैसे लिखेंगे इसका तो 1 का होगया U, 1 का होगया U और 2 का होगया B के लिए रोगए बात चलिए नेक्स देखें नेक्स यह करा है next metal of first first B group first B group की बात कर रहा है तो first B का मतलब है 11 group तो 11 group में 11 group में कर हम बात करें तो पहले element को होगा CU ठीक है 12 के just पहले जिनके जस्ट पहले हो कितना होगा copper और copper का atomic number कितना होता है 29 और हमें क्या बताना इसका next last नहीं बताना next बताना तो next कौन सा होगा 5th number last कौन सा होगा 4 number यह तो known है जो known है वो हो गया last और जो unknown है वो क्या हो गया next clear होगी बात नहीं चलिए तो हमारे पास पहला element पता होना चाहिए कितना 20 इसका atomic number कितना है 29 बस अब तो क्या होगा जितने भी deep block element के लिए magic number अगर हम देखे तो कितना होता है 18 32 32 मगर इससे आगे की जरुवत पढ़ रही है तो आगे का magic number होता है 50 मैं आपको पहले भी बता चुका हूं magic number क्या होंगे 28 18 32 ठीक है 28 18 32 उसके आगे जरुवत पढ़े तो 50 उसके आगे जरुवत पढ़े तो कितना 72 कैसे पता चलता है कि विजएंगे 72 और एक तरीका भी होता है इंडो निकालन का फिलाल तो निकालने की जरुवत क्या है तो आप दिया धर्द किये इनको magic number कितना होगा 2 8 18 32 और कितना 50 फिर 72 क्या होता है यह magic number यह होता क्या है किसी भी सैल में maximum possible यह ton तो बस यह आता चले जाएंगे चलिए तो अगर हमें क्या है last लेक्टों निकालना next लेक्टों निकालना next का मतलब fifth number का element इसका और fifth number के लिए हमें फिर अगले magic number के जहत पड़ेगी क्योंकि हम यह यूज कर चुके क्योंकि डी ब्लोक के लिए magic number क्या होता था 18 अनिके 18 32 32 मुझे next element चाहिए तो क्या लेंगे अगला next magic number आ जाएगा कितना 50 क्योंकि कोई भी magic number और दो से ज्यादा यूज नहीं होता चलिए तो 32 32 दो बार आ चुका तो आगे क्या लेना पड़ेगा 50 तो इसमें देखिए इसमें एड करते हैं यह मुझे यह निकालना तो इसमें 29 में एड करिए 18 32 32 प्लस 50 तो मिनिकल के कितना आ जाएगा यह 161 अगर वो पूछता last element तो केबल यहां तक एड करते हैं तो 29 में एड करते हैं 18 प्लस 32 प्लस 32 कितना आ जाता है 11 तो last element तो हो गया जिसका atomic number हो गया 11 और इसका इसका symbols क्या हो जाएगा यू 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 यह तो नौन है हमें और अगर बात करें next की जो unknown है तो उसमें 50 और add कर दीजिए इसमें तो कितना हो जाएगा 161 तो इसका symbols क्या जाएगा 1 को लिखेंगे यू और 6 को लिखेंगे hexa hexa का आगया h और 1 को लिखेंगे uni uni का आगया u तो u h u यह क्या हो गया इसका representation हो गया इसकी symbols हो गई तो देखिए अगर हम बात करें यह कह रहा है next magic number next magic number इसमें क्या हो गया 32 के बाद कितना आगया 50 आगया है कैसे एक और तरीका है magic number को निकालने का वो देख लेजिए 8 अगला magic number कितना आगया 8 अब P के बाद कोना है कि D और D में कितने electron आते हैं 10 तो 10 add करिए 18 में 8 में 10 add करिए कितना आगया 18 next क्या आएगा अब F में कितने electron होते है 14 तो देखे P S के तो यह आगया 2 फिर P फिर D फिर F फिर G फिर H इस ताइप साइएंगे P में maximum electron कितने हो सकते 6, D में 10, F में 14, G में 18 और H में कितने 22 कैसे पता चल रहा है S में 1 orbital होती है S subcell में 1 orbital तो P में कितनी होंगी 3 orbital, D में कितनी होंगी 5, F में कितनी होंगी 7 और इसमें G में कितनी हो जाएंगी 9 और अगर H में करेंगे तो कितनी हो जाएंगी 11 हर बाद 2 add करते चले आईएगा ठी किसी भी सब्सेल में कितनी और विटल सोती हैं तो इंड सम में A2 3 परावर करें संदिन ग्रiac seeds T4 डे तो एंड कर दविड़ करते चल्द अ 18 में 14 एड़ करेंगे तो 32, 32 में 18 एड़ करेंगे तो 50, 50 में 22 एड़ करेंगे तो 72, यही magic नमबर है, ठीके, मगर ध्यान लगतना हर एक magic नमबर दो बार यूज़ होता है, ठीके, चलिए, देखिए अगर हम बात करें कि periodic table से exam में 2 problems आती है, कि 3 problems आती हैं, यह बेकार की बात ह कितने problem आती हैं, आप इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि आगे आगे आप complete inorganic पढ़ेंगे, या कहीं भी कुछ आगे organic पढ़ेंगे, तो बहुत जादा इसका use है periodic table का, और periodic table को आपको पढ़ना चाहिए, बहुत ज़री से चाहिए, इससे एक भी question आए, क्य आए, बैसे जनरल, अगर हम बात देखें, तो इससे pure अगर problem देखें, तो दो से तीन problem इसमें, से pure problem आती ही, दो से तीन, हर साल, हर एक competition में, ठीके, तो अगर बात करें, अगर overall इसका roll देखें, तो roll कम से कम, जितने भी पूरा paper में, अगर हम देखेंगे, तो कम से कम, 6 से 7 question में, इसका completely roll होगा, बलकि इससे भी जादा, तो इसलिए आप समझे कि periodic table कितना important है, इस periodic table को बहुत ही अच्छे से आपको करना है, बहुत अच्छे से करने का मतलब, बहुत ध्यान से सुनना है, और कुछ नहीं, ठीके, thanks